Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज मैं शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान Physical Education in Research पर क्वेश्चंस आंसर करवा रही हूँ। जैसा कि सभी Physical Education कंपटीशन एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट होगा एंड इससे क्वेश्चंस आएगा तो आप आसानी से कर लेंगे। तो पाँच छः वीडियो रहेगा आपका Research से। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, कोविड नाइन्टीन वायरस की संरचना में प्रोट्रूडिंग नोक स्पाइक शामिल होते हैं जो निम्न में से किससे बने होते हैं? तो सभी ये सभी बने होते हैं आपके प्रोटीन के। बीस क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, बीस बीस क्वेश्चंस के ही बना रही हूँ जितना मुझे टाइम मिल रहा है। क्वेश्चन नंबर टू है, शरीर की प्रतिरोधी प्रणाली का एक कार्य बाह्य खतरनाक पदार्थों की पहचान करना तथा म्यूटेंट कोशिकाओं को नष्ट करना है, जिसे निम्न में से क्या कहा जाता है? तो दोस्तों ये क्या कह रहा है इसको समझिए। One of the functions of the body immune system is to identify foreign dangerous substances and destroy mutant cells which the is called which of the following. जो आपकी प्रतिरोधी क्षमता है, इम्यून प्रणाली है, वह जो बाहर से खतरनाक पदार्थों की क्या करती है, पहचान करती है, और जो ऐसी कोशिकाएँ होती है फालतू की उसको नष्ट करती हैं। तो इसे हम निगरानी कहते हैं। क्या कहते हैं? निगरानी। ठीक है, इसे हम निगरानी कहते हैं। इम्यून सिस्टम का यही कार्य होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, प्रत्यक्ष प्रतिरोधी क्षमता किस प्रकार की विकसित होती है? How does direct immuni immunity develop. तो प्रत्यक्ष जो प्रतिरोधी क्षमता होती है वह आपका, जैसे कि दोस्तों प्रत्यक्ष प्रतिरोधी क्षमता तब होती है जब हम बाहर से एंटीबॉडीज प्राप्त करते हैं, जिसे रक्त उत्पादों का ट्रांसफ्यूजन कहा जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, क्या समझे आप कि प्रत्यक्ष प्रतिरोधी क्षमता किसे कहते हैं? जब हम बाहर से एंटीबॉडीज प्राप्त करते हैं, जिसे हम प्रत्यक्ष प्रतिरोधी क्षमता कहते हैं, जिसे रक्त उत्पादों का ट्रांसफ्यूजन कहा जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number C, blood product transfusion.
क्वेश्चन नंबर फोर है, शरीर को संक्रमण से बचाने के लिए व्यायाम किस प्रकार सहायक हो सकता है? How can exercise help protect the body from infection? तो व्यायाम से क्या क्या होता है आप सबको पता है, यहाँ पे आपको छाट के आंसर देना है। तो संक्रमण से बचाने के लिए जो एक्सरसाइज है वो कैसे हमको सहायता करता है, इसके बारे में आपको यहाँ पे क्वेश्चन छाटना है। तो यहाँ पे शरीर के तापमान को बढ़ाकर बैक्टीरिया को बढ़ाने से रोकता है, तो बात सही है। जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारे शरीर का जो तापमान है बढ़ता है, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, जो भी अंदर की गंदगी होती है पसीने के द्वारा बाहर आ जाती है, बैक्टीरिया को घटाता है। एंड दोस्तों बी है मांसपेशी क्षमता को बढ़ाता है ताकि बैक्टीरिया से लड़ा जा सके, ठीक है। तो मांसपेशी क्षमता को तो बढ़ाता है, लेकिन यहाँ बैक्टीरिया से लड़ा जा सके इसलिए नहीं बढ़ाता है, ठीक है, इसलिए बी गलत है। सी है व्यायाम फेफड़ों से बैक्टीरिया को बाहर निकाल सकता है। तो जैसे कि आप व्यायाम करते हैं, आ, आपके सभी जगह ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है, आप तेज़ी से गहरी सांस लेंगे, अब अंदर लेंगे बाहर लेंगे, तेज़ी से अच्छे वातावरण में करेंगे तो व्यायाम के द्वारा फेफड़ों से बैक्टीरिया को बाहर निकाल सकते हैं। तो सी भी आपका राइट है। डी है व्यायाम तनाव हार्मोन की स्राव को कम करता है। Exercise reduce the secretion of stress hormones. जैसे कि आप व्यायाम करते हैं तो आपको बहुत अच्छा फील होता है, स्ट्रेस कम होता है। तो तनाव हार्मोन्स जो होते हैं, जैसे एड्रेनालिन है, तनाव हार्मोन उसको कहा जाता है, स्ट्रेस हार्मोन, तो उसको कम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा? A C and D, option number A यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, महामारी के दौरान जब लोगों को घर में रहने के लिए मजबूर किया गया, जैसे कि कोविड नाइन्टीन के समय सब घर में हो गए, तो विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने वयस्कों और बुजुर्गों के लिए शारीरिक क्रियाकलाप यानी फिजिकल एक्टिविटी करने का क्या सुझाव दिया? तो पी ए का मतलब यहाँ पे फिजिकल एक्टिविटी है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है डब्ल्यू एच ओ ने सुझाव दिया, डब्ल्यू एच ओ ने सुझाव दिया, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, बी और सी। क्या सुझाव दिया यहाँ पे, क्या पूछा है कि वयस्कों के लिए फिजिकल एक्टिविटी का क्या सुझाव दिया और बुजुर्गों के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बी और सी राइट है, यानी कि वयस्कों के लिए 150 मिनट प्रति सप्ताह के लिए सामान्य फिजिकल एक्टिविटी या तीन दिन प्रति सप्ताह कह सकते हैं।
एंड बुजुर्गों के लिए 75 मिनट प्रति सप्ताह के लिए सामान्य फिजिकल एक्टिविटी तीन दिन प्रति सप्ताह। तो बी और सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, महिला बॉडी बिल्डरों को निम्न में से क्या माना जाता है? तो दोस्तों महिला बॉडी बिल्डरों को अनफेमिनाइन कहा जाता है, अनफेमिनाइन कहा जाता है महिला बॉडी बिल्डरों को। जैसे कि वर्चस्ववादी लैंगिक विचारधारा के अनुसार महिला बॉडी बिल्डर्स अनफेमिनाइन है, जिसको एक कमजोर वर्ग माना गया है, लेकिन एक अभी वर्तमान में उभर के आया हुआ है एक महिला की नवीन छवि। जितनी भी मान्यताएं थे उन सबको ओवरकम कर रही हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, पुरुष को निम्न में से किस रूप में परिभाषित किया गया है? दोस्तों पुरुष को पौरुषता का संबंध उसके कठोर मजबूत बॉडी, तर्कसंगत और महिला रक्षक से है। तो पुरुष को किसमें परिभाषित किया गया है? तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर हो जाएगा कि यहाँ पे डी ऑप्शन राइट होगा, ए बी और सी, ए बी और सी, यानी कि पुरुष को कठोर बताया गया है, मजबूत है, तर्कसंगत है। तो पुरुष कठोर मजबूत तर्कसंगत होता है, ठीक है। और जो डी वाला है अत्यधिक मांसपेशी, ये आपकी महिलाओं के परिभाषित महिलाओं के लिए है। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्न में से कौन सी महिला की परिभाषा को वैकल्पिक अर्थ है? Which of the following is alternative meaning of the definition of women. दोस्तों जैसे कि महिला को बहुत पहले से उसको कमज़ोर या उसको रक्षा की ज़रूरत होगी, इस तरह से डिफाइन किया गया था, बट वर्तमान में इन सभी मान्यताओं को पीछे छोड़ करके महिला की एक नवीन छवि उभर के आया हुआ है। तो महिला को परिभाषित वैकल्पिक अर्थ क्या है वर्तमान में? तो वो महिला की एक नवीन छवि। क्वेश्चन नंबर नाइन है, लिंग को निम्न श्रेणियों में परिभाषित किया जा सकता है। आप सबको पता है महिला और पुरुष, ए और सी। आपका राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर दस है, प्रकृति ने उसे इसी रूप में बनाया है, जिसका तात्पर्य मनुष्य को किस रूप में परिभाषित किया गया है? तो प्रकृति ने उसे इसी रूप में बनाया हुआ है, तो इसका तात्पर्य है कि वह एक महिला रक्षक है, यानी कि पुरुष कठोर, तर्कसंगत और मजबूत होता है, यानी कि महिला को कमजोर दर्शाया गया था, तो एक महिला रक्षक, प्रकृति ने उसे इसी रूप में बनाया है, जिसका तात्पर्य है महिला रक्षक, प्रोटेक्टर ऑफ वुमेन।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, किसी प्रश्नावली के संबंध में योजना बनाते समय निम्न कदमों को आरंभ से अंत तक के सही क्रम में व्यवस्थित करें। दोस्तों इसको आप ध्यान से पढ़िएगा तो आराम से हल कर लेंगे। किसी भी कार्य को करने से पहले हम क्या करते हैं, लक्ष्य निर्धारित करते हैं। तो पहला बात तो एक हो जाएगा, पहले लक्ष्य निर्धारित करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, आवश्यकता के अनुसार संशोधन करना, नो दोस्तों। उसके बाद हम क्या करेंगे, प्रश्नावली के संबंध में योजना बनाना है। तो पहले हम कैसे करना है उसको लक्ष्य निर्धारित करेंगे। लक्ष्य निर्धारित करने के बाद हम प्रश्नों का विकास करेंगे। क्या करेंगे, प्रश्नों का विकास। वन के बाद फाइव हो जाएगा। प्रश्नों का विकास करने के बाद हम उन प्रश्नों और पूर्व परीक्षा का क्या करेंगे, मूल्यांकन करेंगे, इवोल्यूशन करेंगे, तो फोर हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, उसके बाद हम आवश्यकता के अनुसार संशोधन करेंगे, अंतिम रूप देंगे और दूसरी प्रतियां डुप्लीकेट बनाएंगे। तो जो भी चीज़ें हैं हम मूल्यांकन करने के बाद ही तो हम समझते हैं कि क्या कमी है क्या नहीं है, तो उसके अनुसार हम उसको संशोधन करते हैं। उसके बाद लास्ट में हम आंकड़े एकत्रित करेंगे और सारणी बनाएंगे। संशोधन करने के बाद एक परफेक्ट सारणी बनाएंगे और अंतिम रिपोर्ट तैयार करेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार आपका वन एक पाँच चार तीन आपका, सॉरी दोस्तों, एक के बाद हम क्या करेंगे, प्रश्नों का विकास करेंगे, फिर आपका पहले लक्ष्य निर्धारित करेंगे, फिर पांचवा प्रश्नों का विकास करेंगे और फिर चौथा प्रश्नों और पूर्व परीक्षा का मूल्यांकन करेंगे। उसके बाद हमारा दो हो जाएगा, आवश्यकता के अनुसार संशोधन करेंगे, अंतिम रूप देंगे और दूसरी प्रतियां डुप्लीकेट बनाएंगे। फिर लास्ट में थ्री हो जाएगा कि आंकड़े एकत्रित करेंगे, सारणी बनाएंगे और अंतिम रिपोर्ट तैयार करेंगे। तो एक पाँच चार दो तीन, एक पाँच चार दो तीन, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है कि एम एल कमलेश उन्नीस सौ नब्बे द्वारा उपलब्धि प्रेरणा प्रश्नावली के बारे में कौन सा कथन निम्न में से सही है। तो एम एल कमलेश ने Physical Education का बुक भी लिखा हुआ है, तो इन्होंने उन्नीस सौ नब्बे में उपलब्धि प्रेरणा प्रश्नावली के बारे में बताया था, तो उनमें से कौन सा इसमें राइट है इसको देखना है। तो इसमें आपका राइट है एक दो चार, ऑप्शन नंबर डी राइट है। कैसे, एक है प्रश्नावली में बीस मद होते हैं, प्रत्येक कथन में अधिकतम दो प्रतिक्रिया वैल्यू होती है, एंड अगर व्यक्ति अगर तीस पॉइंट स्कोर प्राप्त करता है तो उसे उच्च खेलकूद उपलब्धि प्रेरणा का पता चलता है।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्न में से कौन से कथन सही हैं? तो यहाँ पे आपको देखना है कि कौन से कथन सही हैं। दोस्तों यहाँ पे डी ऑप्शन सही है, कैसे? इसमें वन, टू और फोर सही है। वन है वर्णनात्मक अनुसंधान स्तर से संबंधित होता है और सर्वाधिक प्रचलित विधि सर्वेक्षण है। तो याद रखिएगा, कभी भी क्वेश्चन इस प्रकार से आए कि वर्णनात्मक अनुसंधान किससे संबंधित है, तो स्तर से संबंधित है। ठीक है, यानी descriptive research belongs the experimental level and the most common method is survey. उसके बाद आपका दूसरा है गुणात्मक अनुसंधान की विशेषता गहन प्रत्यक्ष उपस्थिति है और आंकड़ों का संकलन प्रेक्षण और साक्षात्कारों के माध्यम से किया जाता है। एंड फोर है महामारी विज्ञान संबंधी अनुसंधान प्रायोगिक अनुसंधान की पद्धति है। ठीक है, और जो तीसरा है वो गलत है। ठीक है, तीसरा गलत है क्योंकि विश्लेषणात्मक अनुसंधान में गहन अध्ययन मूल्यांकन शामिल नहीं होता है, ये गुणात्मक में होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी राइट है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कोटा सैंपलिंग के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? Which of the following statement about quota sampling is not correct. तो यहाँ पे कोटा सैंपलिंग के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको देखना है। तो दोस्तों यहाँ पे सही कौन नहीं है, तो यहाँ पे यह गैर संभाव्यता प्रतिदर्श है, ये राइट है। यह व्यक्ति सापेक्ष है, ये भी राइट है। यह शोधकर्ता के अनुभव आधारित होती है, ये भी राइट है। यह व्यक्ति निरपेक्ष है, यह गलत है, सही नहीं है। दोस्तों कोटा नमूनाकरण यहाँ पे सही क्या हमारे हैं, यह व्यक्ति निरपेक्ष है, ये गलत है, निरपेक्ष नहीं है, सापेक्ष है। कोटा नमूनाकरण यानी सैंपलिंग एक नमूना पद्धति है जिसमें एक सजातीय समूह से डेटा एकत्र किया जाता है। इसमें दो चरणीय प्रक्रिया शामिल हुए, यहाँ पे जनसंख्या से जानकारी को फिल्टर करके करने के लिए दो चर का उपयोग किया जाता जा सकता है। इसे आसानी से प्रसारित प्रशासित किया जा सकता है और त्वरित तुलना में मदद करता है। यह गैर संभाव्यता प्रतिदर्श है, यह व्यक्ति सापेक्ष है, यह शोधकर्ता के अनुभव पर आधारित होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अकृत परिकल्पना को यह भी कहते हैं। तो दोस्तों अकृत परिकल्पना को हम अंतररहित परिकल्पना, नॉन डिफरेंस हाइपोथेसिस कहते हैं। अकृत परिकल्पना के अंतरहीन परिकल्पना भी कहते हैं। अशक्त परिकल्पना जिसे अनुमान के रूप में भी जाना जाता है। यह मानती है कि चयनित विशेषताओं के बीच किसी भी प्रकार का अंतर जो आप डेटा के एक सेट में देखते हैं संयोग के कारण होता है।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, दार्शनिक शोध को यह भी कहा जाता है। Philosophical research is also called. तो दोस्तों दार्शनिक शोध यानी फिलोसॉफिकल Research को हम संकल्प, संकल्पनात्मक शोध भी कहते हैं, यानी कॉन्सेप्चुअल Research भी कहते हैं। इसे वैज्ञानिक प्रतिमान भी कहा जाता है। अनुसंधान का उद्देश्य किसी परिकल्पना को सिद्ध या अस्वीकृत करना है। वैज्ञानिक पद्धति सांख्यिकी विश्लेषण और निष्कर्षों को सामान्य बनाने पर जोर देता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, आधारभूत शोध को यह भी कहा जाता है। आधारभूत यानी basic research is also called. Basic research आधारभूत शोध को यह भी कहा जाता है। तो आधारभूत शोध को हम शुद्ध या प्योर शोध कहते हैं। शुद्ध शोध यानी कि प्योर Research. आधारभूत अनुसंधान वे अनुसंधान है जिनके निष्कर्षों द्वारा किन्हीं विशेष वैज्ञानिक नियमों का प्रतिपादन होता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, कौन सा घटक परीक्षण की वस्तुनिष्ठता को प्रभावित नहीं करता? Which factor does not affect a objectivity of a test. तो यहाँ पे वस्तुनिष्ठता की बात किया गया है, ऑब्जेक्टिविटी की। ये क्या होता है कि किसी चीज़ को सिद्ध करने के लिए ये सही है कि नहीं है। जैसे कि आपको गुड टेस्ट के लिए reliability, validity, objectivity, norms, standard की जरूरत होती है। तो रिलायबिलिटी क्या होता है कि एक ही समय पर एक से अधिक बार उसको टेस्ट किया जाता है, बार बार परिणाम एक ही आए तो हम कहते हैं कि रिलायबल है, विश्वसनीय है। और यदि वैलिडिटी क्या होता है कि जिस उद्देश्य से बनाया गया है वही मापे तो वो आपका वैधता है, वैध है, वैलिड है। ऑब्जेक्टिविटी क्या होता है कि उसको सिद्ध करने के लिए एक से ज़्यादा एक्सपर्ट को बुलाया जाता है और सभी से उसको टेस्ट कराया जाता है और सभी ने एक ही जैसा उत्तर दिया तो माना जाता है कि वो वस्तुनिष्ठ है। तो इसके लिए निर्णय की कसौटी की आवश्यकता होती है। इसमें कौन सा प्रभावित नहीं करता तो निर्णय कसौटी प्रभावित करता है, यानी जजिंग क्राइटेरिया, निष्पादित करने वाले का क्रम, order of performance, performers and मापने की प्रक्रिया का पर्यवेक्षण, सुपरविजन ऑफ मेजरिंग प्रोसेस, ये सभी चीज़ें प्रभावित करती हैं बट परीक्षण की अवधि प्रभावित नहीं करती है। और क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्न में कौन सी संभाव्यता प्रतिचयन विधि नहीं है? Which of the following is not a probability sampling method.
तो यहाँ पे संभाव्यता प्रतिचयन विधि कौन सा नहीं है पूछा है। सबसे पहले हम जानेंगे है कौन सा। तो इसमें आपके होते हैं सामान्य उद्देश्य रहित प्रतिचयन, क्रमानुसार प्रतिचयन, स्तरानुसार प्रतिचयन, पुंजानुसार प्रतिचयन, ये सभी संभाव्यता प्रतिचयन विधि हैं, बट आपका सुविधा अनुसार प्रतिचयन विधि नहीं है। क्वेश्चन नंबर बीस एंड लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का कि शारीरिक शिक्षा में प्रयोगात्मक अनुसंधान पद्धति प्रदान करती है। Experimental research method is in physical education provides. तो शारीरिक शिक्षा में प्रयोगात्मक अनुसंधान पद्धति क्या प्रदान करती है? तो प्रयोगात्मक जो experimental research method in physical education यह परिस्थिति के अनुमानित अध्ययन करता है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा क्रमबद्ध एवं तर्कसंगत अध्ययन करता है। ठीक है, शारीरिक शिक्षा में प्रयोगात्मक अनुसंधान पद्धति क्या प्रदान करती है? तो प्रयोग करके आप एक क्रमबद्ध तरीके से तर्क तर्कशुद्ध परिस्थिति से उसको अध्ययन करेंगे। ठीक है, यानी सिस्टमेटिक एंड लॉजिकल स्टडी होता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में बीस एम सी की क्वेश्चन शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान से। एंड I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में कोई डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।